हाई दोस्तों शुरू करते हैं exercise 8.1 का question number 7 if cot theta is equal to 7 upon 8 then evaluate number 1 पे 1 plus sin theta 1 minus sin theta upon 1 plus cos theta and 1 minus sin theta और दूसरा है cot square theta अगर आपको दिया है कि cot theta की ratio 7 upon 8 है तो आपको ये दो चीज़े evaluate करनी है इनका answer निकालना है तो दोस्तों सबसे पहले तो इसके अंदर triangle बना लेते हैं red triangle और इसका मैं नाम दे देता हूँ ABC red triangle at B अब यहाँ पर theta है तो मैं यहाँ पर theta ले लेता हूँ अब जहाँ पर theta होता है उससे जोड़ी हुई line होती है वो होती है इसके अंदर base तो यहाँ पर इस figure के अंदर मेरा base हो जाता है AB और इससे दूसरी वाली line जो 90 degree का angle बनाती है वो हो जाती है perpendicular तो perpendicular इसमें BC हो गया hypotenuse होती है हमेशा होई है 98 angle के सामने वाली जो सबसे longest side होती है वो अपका hypotenuse होती है यह किसी case में change नहीं होती है लेकिन base और perpendicular अपने angle की वज़े से change हो जाते हैं अगर यह theta मेरा यहाँ पर होता हो तो फिर मेरा base यह बन जाता हो क्योंकि angle से touch जो side होती है वो base होती है और perpendicular फिर यह बन जाता हो आई अब इसे शुरू करते हैं तो cot theta is equal to 7 upon 8 अब cot की ratio क्या होती है वो निकलेगा आपके इस मंतर से पंडित बद्री परशाद हर हर बोले sin cos 10 cot sac cos sac यह तो दोस्तों आप question देखते ही इसे बना लिया करो क्योंकि इसका तो use हो नहीं होना है question में तो cot theta is equal to 7 upon 8 और cot की ratio होती है यहाँ पे यह नीचे से देखेंगे cot को b upon p यानि कि यह है base upon perpendicular अब आपकी figure के अंदर base क्या है a b और perpendicular क्या है b c तो यानि कि a b जो है वो 7 है तो a b की चीगे मैं यहाँ figure में 7 लिख देता हूँ और b c की जगह पर 8 यह जो b c है यह आपका हो जागा 8 अब क्योंकि यह ratio है तो इसके साथ में यहाँ पे मैं के लगा देता हूँ यह ratio है और यहाँ क्योंकि है मैंने वो इसलिए दोस्तों क्योंकि 7 upon 8 इनकी actual length नहीं है यह ratio है यह कुछ और भी हो सकता है यह से 7,3,021,8,3,024 तो यह 21 और 24 हो सकती है इनकी length तो यह cutने के बाद शायद 7 upon 8 आगया हो इस तरह से कुछ भी हो सकता है तो इनके पास में कोई न तो यहाँ पर 7 के और 8 के मैंने लगा लिया अब इस figure के अंदर आपको एक side unknown है तो question सबसे पहले तो इस side को ही निकालना पड़ेगा उसी के आगे फिर यह question होगा और यह निकलेगी आपके पाइधागुरस थियोरम से तो बाइधागुरस थियोरम आपका A C square हो जाएगा A B square प्लस B C square यह होती है दोस्तो पाइधागुरस थियोरम कि सबसे longest side जो होती है राइट ट्रेंगल में उसका square बाकी की इन दो side के square के sum के बराबर होता है जिनने perpendicular और base भी बोलते है चलिए values रखते है A C square हो जाएगा आपका A B की value 7K square B C की value 8K 8K का square next step में A C square is equal to 77's of 49 49 K square 880's of 64 और K का square next में A C square is equal to 49 और 64 यह हो जाता है आपका 113 113 और K square अब A C की value अगर निकाल ली है तो यह जो square है यह इस तरफ आके आपका square root लग जाएगा तो 113 K square के उपर यह आपका square root हो जाएगा तो इस तरह से A C आजाएगा आपका अब 113 का तो कोई square root होता नहीं है तो यह तो रहेगा आपका square root के अंदर ही और K square का square root आपका K होता है तो A C की जो value आगई अंदर root 113 K अंदर root 113 K यह आपकी A C की value आगई अब आपको triangle में तीनो sides पता है आप जिसकी भी आप value निकालना चाहे वो आप निकाल सकते हैं तो सबसे पहले तो आपको यहाँ निकालना है यह दिया हुआ है नंबर 1 पे इसकी value आपको निकालना है चलिए इसे लिखते हैं पहले फरस्ट में आपको निकालना है 1 plus sin theta 1 minus sin theta upon 1 plus cos theta 1 minus cos theta इसे evaluate करते हैं देखिए 1 plus sin theta 1 minus sin theta यह आपको दिख रहा होगा कि a plus b a minus b इसके अंदर identity लग रही है a plus b a minus b की और a plus b a minus b होता है आपका a का square minus b का square तो यानि यहाँ यह हो जायागा 1 का square minus sin का square इसी तरह से नीचे identity लग रही है तो यह हो जायागा आपका 1 का square minus cos का square तो cos square theta इसे ऐसे लिखेंगे कभी भी theta के उपर square नहीं लगा न यह आपका इसकी ratio के नाम के उपर square लगता है आगे से further evaluate करेंगे तो 1 का square तो 1 ही होता है और sin की value अब आपको sin की value चाहिए तो पहले sin की value निकाल लेते हैं sin theta की तो sin theta आपका हो जाएगा sin की ratio होती है P upon H यानि perpendicular upon hypotenuse आपकी figure के अंदर perpendicular है BC और hypotenuse है AC इनकी values BC की values 8K है और AC की value 113 under root K के से के कट गया finally 8 upon under root 13 तो sin theta है 8 upon under root 13 इस डारेक्ट मैं इसमें value पूट करता हूँ minus 8 113 और इसका square इसी तरह से नीचे 1 minus cos square theta तो अब cos square की value निकालने पड़ेगी cos की value cos theta की value होती है cos का है आपका base upon hypotenuse और आपकी figure के अंदर base है AB और hypotenuse है AC AB की value 7K AC की value 113 root K K से के कट गया 7 upon 113 under root तो यहाँ पर यह 7 upon 113 का square आगे फर्दर सौर करते है तो यह आजाएगा उपर आपका 1 minus 8 का square 64 होता है 8 is a 64 और under root का square under root हट जाता है यानि कि यह 113 आजाएगा इस तरह से नीचे 1 minus 7 का square 49 होता है और नीचे यह under root और यह square solve हो जाएगे तो under root आपका हट जाएगा यह आगे 113 next step करते है तो अब 113 10113 यह इससे multiply हो जाता है 113 10113 और minus 64 minus 64 और नीचे as it is 113 इसी तरह से नीचे 113 इसका LCM होता है तो 113 10113 minus 49 upon 113 इसके अगले step में 113 में से जब 64 को minus करेंगे तो यह आपका आजाता है 49 और नीचे 113 और यहां पर 113 में से जब 49 को minus करेंगे तो यह आपका 64 आजाता है और नीचे 113 अब क्योंकि इनके दोनों के denominator सेम है तो यह आपस में cancel हो जाएंगे इस तरह से यह हो गया यह cancel तो फाइनली नूमिनेटर में आपका आया 49 और डिनोमिनेटर में आया आपका 64 और यही आपकी इसकी वैलू है तो यह था इसका फर्स्ट पार्ट अब निकाल लेंगे सेकिंड पार्ट सेकिंड पार्ट में वैलू निकाल ली है cot square theta की तो cot square theta तो सबसे पहले तो cot की value निकाल लेते हैं cot theta हो जाता है आपका cot की value यहां से देखेंगे आपके इस मंत्र में से b upon p यह नीचे से देखेंगे क्योंकि cot नीचे है तो यह ऐसे देखेंगे b upon p यानि base upon perpendicular figure में आपका जो base है वो a b है perpendicular आपका b c है और a b की value 7 k है b c की value 8 k है k से k कट गया binary ratio 7 upon 8 आगी तो cot theta की value है 7 upon 8 तो cot की जगे 7 upon 8 लिखना है और क्योंकि इस पे square है ratio के उपर square है तो इसकी square करना है तो 7 का square 7, 7 is a 49 और 8 का square 8, 8 is a 64 तो second वाले का answer 49 upon 64 इस तरह से आपके दोनों answer निकल जाते है I hope आपको कोशन अच्छे से समझ में आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इससे like कर देना और 10th class का complete match पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी subscribe कर देना Thank you